नमस्कार। शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड ने अयोध्या राम जन्मभूमि मामले में मुसलमानों को मिली एक तिहाई जमीन पर अपना दावा जताते हुए सुप्रीम कोर्ट में कहा कि बाबरी मस्जिद शिया वक्फ की थी। मुसलमानों को मिली एक तिहाई जमीन पर उनका हक है। वो देश में शांति, भाईचारा और एकता के लिए अपना एक तिहाई हिस्सा हिंदुओं को मंदिर बनाने के लिए देते हैं। वक्फ बोर्ड की ओर से ये बात शुक्रवार को अयोध्या राम जन्मभूमि मामले में सुनवाई के दौरान कही गई। दूसरी ओर जमीयत उलेमा ए हिंद की ओर से बहस कर रहे वरिष्ठ वकील राजीव धवन ने कहा कि जैसे बामियान में तालिबान ने बुद्ध की भूमि तोड़ी थी, वैसे ही हिंदू तालिबानियों ने यह मस्जिद तोड़ी है। धवन की दलीलें अभी जारी है। मामले पर 20 जुलाई को फिर सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट फिलहाल इस पर सुनवाई कर रहा है कि उन्नीस सौ चौरानवे में इस्माइल फारूकी फैसले में मस्जिद को इस्लाम का अभिन्न हिस्सा न मानने वाले अंश को दोबारा विचार के लिए संविधान पीठ को भेजा जाए कि नहीं। राजीव धवन ने फारूकी फैसले के अंश पर आपत्ति उठाते हुए इसे विचार के लिए संविधान पीठ को भेजे जाने की मांग की है। इस पर हिंदू मुस्लिम दोनों पक्षों की ओर से बहस हुई। मामले की सुनवाई मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा, अशोक भूषण, एस अब्दुल नजीर की पीठ कर रही है। शुरुआत में ही शिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड उत्तर प्रदेश की ओर से पेश वरिष्ठ वकील एसपी सिंह ने कहा कि कहीं पर भी धर्म को परिभाषित नहीं किया गया है और ना तो ईसाइयों में परिभाषित किया गया है और न ही इस्लाम में, सिर्फ हिंदू धर्म में ही धर्म परिभाषित किया गया है, जिसमें कहा गया है कि जो धारण करने योग्य है वही धर्म है। सिंह ने कहा, इसलिए इस्माइल फारूकी फैसले में ये कहा जाना कि मस्जिद इस्लाम का अभिन्न हिस्सा है, एक व्यापक अवधारणा पर आधारित है, इसे पुनर्विचार के लिए भेजे जाने की जरूरत नहीं है। इसके साथ ही सिंह ने अयोध्या में मुसलमानों को हिस्से में मिली जमीन पर अपना दावा करते हुए कहा कि बाबरी मस्जिद शिया वक्फ की थी, उसे मीर काबी ने बनवाया था जो कि शिया था। जो मस्जिद का निर्माण कराता है वही वक्फ करने वाला यानी वाकिफ कहलाता है। पहला मुतवल्ली मीर बाकी था, वहां पर ज्यादातर शिया मुतवल्ली ही रहे। सिंह ने कहा कि हाई कोर्ट के फैसले से मुसलमानों को मिली एक तिहाई जमीन पर शिया वक्फ बोर्ड का हक है और देश में शांति और भाईचारे के लिए वे अपना एक तिहाई हिस्सा हिंदुओं को मंदिर बनाने के लिए देते हैं। उधर हिंदू महासभा की ओर से पेश वकील हरिशंकर जैन ने कहा, मुस्लिम पक्षकार इस्माइल फारूकी फैसले में मामला उलझाकर सुनवाई में देर करना चाहते हैं। यहाँ सवाल यह है कि ये संपत्ति भगवान रामलला की है या वक्फ प्रॉपर्टी है। वहीं कुछ अन्य पक्षों ने भी फारूकी मामला बड़ी पीठ पक्ष को भेजने का विरोध किया। धवन ने इस मामले में उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से पक्ष रखे जाने का विरोध किया। कहा कि यूपी सरकार ने हाई कोर्ट में कहा था कि वो तटस्थ रहेगी, उसने इस बात का उल्लंघन किया है। इसके अलावा यूपी की ओर से एएसजी ने पेश होकर पक्ष रखा है, जबकि एएसजी केंद्र सरकार के होते हैं और केंद्र सरकार अयोध्या मामले में रिसीवर है। ऐसे में केंद्र सरकार की ओर से पक्ष रखा जाना गलत है, वो पक्ष नहीं रख सकती। धवन ने शिया बोर्ड और हिंदू पक्षकारों की दलीलों का भी विरोध किया।
For more information, log on to www.glibs.in.